अब फिर्ट सम्देखते हैं extension of coaches theorem to multiple connected region इन डार बिट्वीन तू सिंपल क्लोज कर सीवन एंड सीटू के बीच में एपजर जो है वो एनलेटिक फंक्शन है देन हमारे पास एपजर सीवन एपजर डीजर वरावर सीटू एपजर डीजर प्रूफ पढ़ते हैं हमारे पास चूंकि इंटेग्रेशन ओफ एपजर वीड़ पाथ ओप इंटीगरेशन इंटीगरेशन इन अगर एंट्रीगरेशन का पाथ को या एप चलते तो एंटिकलोग वाइड़ डायरेक्शन है तो हमारे पास एपज़र डीजर यानि कि सीवन जो है हमारे पास है यहां पर देखते हैं C2 जो है वह clockwise direction में और C1 जो है anti-clockwise direction में friends यहां से देख सकते हैं तो anti-clockwise direction और clockwise direction तो यहां से हमारे पास यह हो गए A B FzDz minus C2 FzDz plus B A FzDz plus C1 FzDz equal to 0 यहां हमारे पास पूरा integration जो इसके A B उसके बाद यह C2 यह C1 इस तरह से हमारे पास integration का उन्हों पूरा इसको लिख लिया है यह तो clockwise direction और यह है anti-clockwise direction यह हो गया तो यहां से यहां से हो गया हमारे पास minus C2 FzDz plus C2 FzDz equal to 0 as A B FzDz equal to minus BA FzDz यहांने क्यों चुक्कि यह भी यह clockwise direction यह anti-clockwise direction ने सिर्फ direction जो डारेक्शन हम integration यह टू भी कर रहे तो उसको हमने बीटू एक कर दिया तो उस condition में हमारे पास यह दोनों को सैंज हो जाएंगे यानि इसका जो सैंज होगा अगर यह X है इसका value X है तो इसकी value जो होगे minus X होगी तो इस तरह से यह हमारे पास 0 हो जाए तो यहां से हो गया हमारे पास minus C2 FzDz plus C2 FzDz equal to 0 तो यहां से इसको साइड में ले गए तो C1 FzDz equal to C2 FzDz हो गया तो यह हमारे पास इसका जो solution है वह आ गया अगर यह हमारे पास इस तरह से क्रूज करबें C1 एक एंटी क्लोगवाज है बाकि सारी क्रूज करब C2 और क्लोगवाज है तो हमारे पास C1 FzDz बराबर C2 FzDz plus C3 FzDz plus C4 FzDz